लता जी मान सरस्वती की एक ऐसी ही साधिका थी जिनोंने पूरे बिश्व को अपने दिव्य स्वरों से अभिभूत कर दिया साधना लता जी ने की वर्दान हम सबको मिला अयोध्या में लता मंगेश कर चौक पर स्थापित की गई मान सरस्वती की ये विशाल बिणा संगीत की उस साधना का प्रतीक बनेगी मुझे बताया गया है कि चौक परिसर में सरोवर के प्रभामय जल में संग मर्मर से बने बानवे स्वेत कमल लता जी की जीवन अवधी को दर्शा रहे है मैं इस अभिनव प्रयास के लिए योगी जी की सरकार का अयोध्या विकास प्राधिकरण का और अयोध्या की जनता का रुदय से अभिनणन करता हूँ इस अउसर पर मैं सभी देशवासियों की तरफ से भारत रतना लताजी को भाव भिनी स्रधांजली देता हूँ मैं प्रभू स्री राम से कामना करता हूँ उनके जीवन का जो लाब हमें मिला वही लाब उनके सूरों के जरिये आने वाली पीडियों को भी मिलता रहे साथियों लतादिदी की सहत जुड़ी हुई मेरी कितनी ही यादे हैं कितनी ही भावुक और स्नेहिल स्मृतिया है जब भी मेरी उनसे बात होती उनकी वानी की यूग परिचित मिठास हर बार मुझे मंत्र मुग्द कर देती थी दिदी अक्सर मुझसे कहती थी मनुष्य उम्र से नहीं कर्म से बड़ा होता है और जो देश के लिए जितना जादा करे वो उतना ही बड़ा है मैं मानता हूँ कि अयोध्या का ये लता मंगेश कर चौक और उनसे जुड़ी ऐसी सभी स्मृतियां हमें देश के प्रती कर्तव्य बोत का भी एहसास कराएगी साथियों मुझे याद है जब आयोध्या में राम मंदिर निर्मान के लिए भूमी पुजन संपन हुआ था तो मेरे पास लता दिदी का फोन आया था वो बहुत भावग थी बहुत खोशती बहुत आनंद में बर गई थी और बहुत आशिर्वाद दे रही थी उन्हें विश्वाद ने हो रहा था कि आखिर कर राम मंदिर का निर्मान शुरू हो रहा है आज मुझे लता दिदी का गाया वो भजन भी आदा रहा है मन की अयोध्या तब तक सूनी जब तक रामन आये आउध्या के भव्य मंदिर में स्री राम आने वाले है और उससे पहले करोडों लोगों में राम नाम की प्रान प्रतिष्ठा करने वाली लता दिजी का नाम अयुद्या शहर के साथ हमेशा के लिए स्थापिद हो गया है वही राम चरित मानस में कहा गया है राम ते अधिक राम कर दासा अर्थात राम जी के भक्त राम जी के भी पहले आते हैं संबह तह इसलिए राम मंदीर के भब्य निर्माण के पहले उनकी आराधना करने वाली उनकी भक्त लता दिदी के इस बुर्ती में बनाये चोग भी मंदीर से पहले ही बन गया है साथियों प्रभु राम तो हमारी सभ्यता के प्रतीक पुरुष है राम हमारी नैतिकता के हमारे मुल्यों हमारी मर्यादा हमारे कर्तब के जीवन्त आदर्श है अयुद्ध्या से लेकर रामे स्वरम तक राम भारत के कण कण में समाये हुए है भगवान राम के आशिरवात से अज जिस तेज गती से भव्य राम मंदिर का निर्माण हो रहा है उसकी तस्विरें पुरे देश को रोमांचीत कर रही है ये अपनी विरासत पर घर्व इसकी पुनह प्रतिष्टा भी है और विकास का नया अध्याय भी है मुझे खुशी है कि जिस जगर पर लता चौक विक्षित किया गया है वो अयोध्या में सांस्कृतिक महत्व के विभीन स्थानों को जोडने वाला प्रमुक स्थलों में से एक है ये चौक राम की पैड़ी के समीफ है और सर्यूग की पावन धारा भी उससे बहुत दूर नहीं है लता दिदी के नाम पर चौक के निर्मान के लिए इससे बहतर स्थान और क्या होता जैसे अयोध्या ने इतने युगों बाद भी राम को हमारे मन में साकार रखा है वैसे ही लता दिदी के भजनों ने हमारे अंतर मन को राम मय बनाए रखा है मानस का मंत्र त्री राम चंद्र कृपालु भजमन हरन भव भयदारुनम या फिर मिराबाय का पायो जी मैंने राम रत्तन रधन पायो अंगिलित ऐसे भजन बापु का प्रिय भजन वैश्न भजन हो या फिर जन जन के मन में उत्र चुका तुम आशा विश्वाज हमारे राम ऐसे मदूर गीत हो लता जी की आवाज में इन्हें सुन कर अनेकों देश माश्यों ने भगवान राम के दर्शन किये हैं हमने लता दिदी के स्वरों की दैविय मदूरता से राम के अलोकिक माधूरिय को अनुभव किया है और साथियों संगीत में ये प्रभाव केवल शब्दों और स्वरों से नहीं आता ये प्रभाव तब आता है जब भजन गाने वाले में वो भावना हो वो भक्ति हो राम से वो नाता हो राम के लिए वो समर्पन हो इसलिए लताजी द्वारा उचारित मंत्रों में भजनों में केवल उनका कंठी ही नहीं बलकि उनकी आस्था अध्यत्मिक्ता और पवित्रता भी गुंजती है साथियों लता दिदी की आवाज में आज भी बंदे मात्रम का आवान सुनकर हमारी आँखों के सामने भारत माता का विराण स्वरूप नजर आने लगता है जिस तरह लता दिदी हमेशा नागरी कर्तवियों को लेकर बहुत सजग रही बहसे ही ये चोग भी अयोध्या में रहने वाले लोगों को अयोध्या आने वाले लोगों को कर्तवियों परायनता की प्रेर्णा देगा ये चोग, ये वीना, अयोध्या के विकास और अयोध्या की प्रेर्णा को भी और अधिक गुंजायमान करेगी लता दिदी के नाम पर बना ये चोग हमारे देश में कला जगत से जुड़े लोगों के लिए भी प्रेर्णा स्थली की तरह कारे करेगा ये बताएगा कि भारत की जड़ों से जुड़े रहकर आधुनिक ताकी और बढ़ते हुए भारत की कला और संस्कृति को विश्व के कौने कौने तक पहुचाना ये भी हमारा कर्तव्य है